नमस्कार न्यूस 44 देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ दिक्षाराठो भारत एक ऐसा देश है जहां जनता को अपना प्रती निधी अपने वोट के जरीए चुन्ने की आजादी है ऐसे में भारत की जनता का हर एक वोटर सरकार चुन्ने में अपनी भूमी का निभाता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ये बोलकर वोट नहीं डालने जाते हैं कि उनके अकेली वोट ना देने से आखिर क्या फरक पड़ेगा लेकिन आपको पता होना चाहिए कि एक वोट भी सरकार बनाने और गिराने के लिए काफी होता है जैसे कि 1999 में ही देख लो 1999 में अटल विहारी की सरकार में केवल एक वोट ना मिलने की वज़ह से ही सरकार गिर गई थी उस समय सरकार और देश को एक वोट की कीमत समझाई थी लेकिन आज भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपने बेहत कीमती वोट का इस्तमाल नहीं करते हैं और वोट नहीं डालते हैं वहीं कुछ ऐसे भी वोटर होते हैं जो अपने वोट अपने हक का इस्तमाल करते हैं और अपने दिन्चर्य से समय निकाल कर वोटिंग बूत पर घंटो लाइनों में लगकर वोट देने के लिए जाते हैं लेकिन अगर आप वोटिंग बूत पर पहुंचे हैं और आपको पता चलता है कि आपका वोट पहले से ही डल चुका है और आप वोट नहीं डाल सकते हैं तो ऐसे में आप क्या करेंगे चलिए हम आपको बताते हैं कि ऐसी स्थिती में आपको क्या करना चाहिए जब भी आपको ऐसी स्थिती का सामना करना पड़े तो आपको चुनाव आयों के नियम टेंडर वोट के बारे में पता होना चाहिए जब भी आपको मतिदाता केंदर में जाकर पता चलता है कि आपका वोट डल चुका है और आपने नहीं डाला है तो ऐसी सिती में आप टेंडर वोट का इस्तिमाल कर उसे चुनौती दे सकते हैं इसके लिए आपको मतदाता केंदर पर उपस्तित पीठा सीन अधिकारी से मामली की शिकायत करनी है जिसके बाद पीठा सीन अधिकारी आपकी दस्तावेजों की पूरी जाच करेगा अगर आपका दावा सही मिलता है तो वह आपसे बैलेट पेपर के जरीए आपका टेंडर वोट डलवाएगा लेकिन अगर आपका दावा गलत निकलता है तो फर्जी वाड़ी के तौर पर आप पर पुलिसी कारेवाही भी की जा सकी है तो अगर आपके साथ कभी ऐसा होता है तो जांच जरूर करें और मतदान जरूर करें तो अभी के लिए के विल इतना ही है ऐसी और अधिक जानकारियों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ सिर्फ News 44 पर